कुछ सैंपल पेपर है, वो सैंपल पेपर आप डिस्कस कीजिएगा। देखो सैंपल पेपर से प्रोबेबिलिटी नहीं लगाया जा सकता कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन कौन सा वाला आएगा, क्योंकि सैंपल पेपर जो है वो हमेशा फ्यूचर को दिखाया जाता है कि हाँ इस टाइप का क्वेश्चन आ सकता है। लेकिन अगर आपको थोड़ा सा अंदाज लगाना है तो आपको कम से कम चार पाँच पिछले साल, छः सात साल का, आठ साल का जितना पुराना रिकॉर्ड हो सके वो पूरा Jharkhand board का निकाल लीजिए। देखो आज से हम लोग शुरू करेंगे कि Accountancy में पहले पिछले छः सात साल का रिकॉर्ड पूरा अकाउंट्स पढ़ लो कि छः सात साल में कौन सा क्वेश्चन आया। कहने के लिए छः सात मतलब सात सैंपल पेपर, लेकिन साल ये सात सैंपल पेपर नहीं है, पिछले सात सालों का रिकॉर्ड है कि पिछले छः सात आठ दस सालों में Jharkhand board में क्या आया है, किस टाइप का क्वेश्चन आया है। आप देखोगे कि बहुत सारा ऐसा क्वेश्चन भी आपको देखने के लिए मिलेगा, बहुत सारा ऐसा क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा जिसको आप यूं एकदम चुटकी में बजा के सॉल्व कर दीजिएगा। तो कुछ ऐसा क्वेश्चन भी आपको मिलेगा जो कहीं ना कहीं आप जानते हैं लेकिन उसको लिखना कैसे, इसका प्रैक्टिस नहीं है आपके पास, तो हो सकता है आपके एग्जाम में छूट जाए। इसलिए थोड़ा सा सैंपल पेपर के साथ साथ, सैंपल पेपर तो आप घर में प्रैक्टिस कीजिएगा, आपके लिए है, लेकिन क्वेश्चन बैंक है उसको देख लो थोड़ा सा, बहुत हद तक अंदाज हो जाएगा कि किस टाइप का क्वेश्चन आता है। क्यों हम पढ़ा रहे हैं आपको, रिवीजन शुरू करने से पहले हम आपको बोल रहे हैं पहले ये पढ़ लो। क्यों? जब आप बुक उठाओगे, रिवीजन करने की कोशिश करोगे, जहां आप ये छह सात साल का सैंपल पेपर पढ़ लिए, previous year question पढ़ लिए, तो आपको एक फायदा मिलेगा ना कि किस चैप्टर में हम गए। सपोज करो हम शेयर चैप्टर में गए, तो शेयर चैप्टर में टॉपिक बहुत सारा है, हमको अटेंशन कहाँ डालना है, फोकस। रिवीजन तो हम सब करके जाएंगे, इसका भरोसा नहीं कि इतने पढ़ के निकल लिए। फोकस हम पूरा करेंगे, लेकिन अटेंशन हमको ज्यादा कहाँ करना है, कौन सी टॉपिक पे ज्यादा फोकस करना है, ये चीज तुमको पहले से तैयार होगा। और अभी अगर आप उठा के देखेंगे तो previous year question paper कहीं मिलता नहीं है, लेकिन मेरे पास 2019, 18 है ना, 17, 16, 15, 14 सबका क्वेश्चन पेपर मेरे पास ऑलरेडी सारे सब्जेक्ट का है। तो ये हम आपको सेंड भी कर देंगे और साथ ही साथ पहले हम क्वेश्चन को डिस्कस भी कर लेंगे कि किस टाइप का क्वेश्चन आता है। देखो अगर हम अकाउंट्स देखेंगे, Accountancy देखेंगे, कब का सैंपल पेपर, कब का क्वेश्चन पेपर दिख रहा है आपको, 2019 का ये क्वेश्चन पेपर है। ये कुछ इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, एग्जाम में बैठने से पहले इंस्ट्रक्शन जरूर पढ़िएगा, ये फालतू का टाइम पास नहीं होता, क्योंकि कुछ ना कुछ चेंजेस कर देता है कभी कभार, अचानक से बीच में चेंजेस कर देगा। कभी कभी क्या होता है कि लॉन्ग क्वेश्चन ही पहले दे देगा, शॉर्ट क्वेश्चन बाद में दे देगा। तो आपके मन में ना बैठा होता दिमाग में कि शॉर्ट ही पहले होता है, लॉन्ग बाद में होता है। तो कभी कभार ये अगर इसको उल्टा कर दे और ऊपर इंस्ट्रक्शन नहीं देखोगे तो गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए एग्जाम में कितनी ही जल्दबाजी में क्यों ना रहो, एक मिनट से भी कम समय लगेगा, इंस्ट्रक्शन देख लेना कि क्या क्वेश्चन में दिया हुआ है।
जब आप इंस्ट्रक्शन देखोगे तो आपको क्वेश्चन में दिखेगा कि क्वेश्चन में जो पेपर है वो ग्रुप ए और ग्रुप बी दो ग्रुप में बटा हुआ है। आपको अकाउंट्स का एग्जाम याद होगा, हम शुरू में जब अकाउंट्स पढ़ना शुरू किए थे उस टाइम में आपको बोले थे कि देखो अकाउंट्स तीन अलग-अलग ग्रुप्स में बटा होता है। ए ग्रुप होता है पूरा पार्टनरशिप, बी ग्रुप होता है पूरा कंपनी, और सी ग्रुप होता है जिसमें हम लोग कंप्यूटर अकाउंट पढ़ते हैं, कंप्यूटर अकाउंटिंग। तो आपको पढ़ना कौन सा वाला है? पार्टनरशिप पढ़ना है और कंपनी पढ़ना है, या कंपनी के अलावे या तो कंपनी नहीं तो कंप्यूटर पढ़ना है। तो आपको ध्यान रखना है पार्टनरशिप सबों के लिए कंपलसरी होता है, हम ए और बी की बात नहीं कर रहे अभी। पार्टनरशिप सभी बच्चों के लिए कंपलसरी है और कंपनी अकाउंट या कंप्यूटर अकाउंट, इन दोनों में से ऑप्शन होता है कि आपको कौन सा एग्जाम देना है। थोड़ा कंपनी थोड़ा कंप्यूटर में एग्जाम मत दीजिएगा, किसी एक, एक का ग्रुप का मिल-, नंबर मिलेगा, एक ग्रुप का नंबर पूरा ही कैंसिल हो जाएगा। इसलिए ध्यान रखिएगा कि कंपनी अकाउंट हमको पढ़ना है और कंप्यूटर अकाउंट नहीं पढ़ना है। अब देखो टुकड़ा कितना है, तीन। अब पार्टनरशिप और कंपनी को मिला दिया, कह दिया ए, कंप्यूटर को कह दिया बी, या पार्टनरशिप ए कंपनी बी और कंप्यूटर सी। तो आपको बोलेगा ए कंपलसरी है, बी या सी कुछ भी लिखो। तो आपको फोकस इस तरह करना है कि हमको ए बी सी ग्रुप में क्वेश्चन में कैसे प्रिंट हुआ हमको थोड़ी पता है। तो आपको ध्यान रखना है कि हमको पार्टनरशिप पूरा लिखना है, कंपनी पूरा लिखना है, और कंप्यूटर का क्वेश्चन अगर आए तो कंप्यूटर का क्वेश्चन एक अलग ग्रुप में एक अलग लॉट में होगा, उसको इग्नोर कर देना, उसको छोड़ देना है, क्योंकि वो हमारे सिलेबस का पार्ट तो है लेकिन हम लोग उसको नहीं पढ़े, हमको उसको नहीं पढ़ना। या तो हमको कंपनी का एग्जाम देना है या तो फिर कंप्यूटर का एग्जाम देना है। ध्यान रखिएगा इस बात को, क्योंकि एग्जाम में बैठ करके जो बच्चा अच्छा होता है वो तो जरूर कर लेता है, लेकिन जो बच्चा साल भर मेहनत नहीं किया उसके लिए क्या बराबर, सब बराबर है। वो सोचता है कि A B C computer company क्या है, सब बना देना है। तो सब बनाइएगा तो 130 नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा एग्जाम, तो आपको 100 में 130 मिल जाएगा फिर तब, ठीक है ना। तो ऐसा गलती नहीं करना है, पहला चीज। यहां देखो सबसे फर्स्ट, ऐसे तो यहाँ पे आंसर भी दिया हुआ है, लेकिन ये जो क्वेश्चन पेपर देख रहे हो आप, ये क्वेश्चन पेपर, ये क्वेश्चन पेपर किसी अमुक कंपनी का है, तो किसी कंपनी का गेस पेपर है। गेस पेपर की तरह previous year question paper निकलता था, ये जस्ट उसी का स्क्रीनशॉट है।
अब हम किसी कंपनी का नाम नहीं बता सकते तो बेमतलब का एडवर्टाइजमेंट होगा, इसलिए यहाँ से देखना है कि हमको इसके क्वेश्चन के आंसर पर भरोसा नहीं करना। हो सकता है कि क्वेश्चन सही हो आंसर, और हो सकता है कि कहीं पे कुछ मिस्टेक हो जाए, हो सकता है कुछ क्वेश्चन भी एरर हो, टाइपिंग मिस्टेक हो सकता है। तो अपना बुद्धि विवेक पर हमको पढ़ना है, ना कि क्वेश्चन का आंसर देखकर। देखिए, अगर हम क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की बात करेंगे, दो हज़ार, दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन है। आपको बोल रहा है निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर दे, choose the correct answer. MCQ है, कह रहा है payment of honorarium, honorarium to secretary, मतलब चैप्टर कौन सा है ये वाला, एनपीओ चैप्टर से आया क्वेश्चन। बोल रहा अगर हम सेक्रेटरी को ऑनोरेनियम देते, ऑनोरेनियम का मतलब होता है मानदेय देना, है ना, यानी एक तरह से तुम कह सकते हो कि सेक्रेटरी को पेमेंट मिल रहा है, सैलरी की तरह पैसा मिल रहा है, ऑनोरेनियम मिल रहा है। तो सेक्रेटरी है उसको मानदेय मिल रहा है, तो पूछता है कि इनमें से revenue expenditure, capital expenditure, revenue income की कोई नहीं, इनमें से कौन सा आंसर होगा? तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है। क्यों? क्योंकि हम लोग क्या पढ़े थे कि एनपीओ के अंदर सेक्रेटरी कौन होता है, एनपीओ के अंदर, यहाँ पे एनपीओ के अंदर सेक्रेटरी कौन होता है? जो लोग मिलकर उस एनजीओ को चलाते हैं उसको हम बोलते हैं सेक्रेटरी। और सेक्रेटरी को अगर मानदेय मिल रहा है, इसका मतलब सेक्रेटरी अपना घर बार कैसे चलाएगा? तो उसको एनजीओ से कुछ क्या मिलता है, पेमेंट मिलता है, मतलब तो उसको सैलरी की तरह ट्रीट कर सकते हो, ठीक है। तो इसका मतलब कि ये जो सैलरी उसको मिल रहा है ऑनोरेनियम, ये एनपीओ के लिए बार-बार होने वाला खर्च है। तो जो खर्च बार-बार होने वाला है, ऐसे खर्चों को हम क्या बोलते हैं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर बोलते हैं। तो ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर आंसर ठीक है। नंबर टू कह रहा है income and expenditure account, generally हम इसको क्या बोलते हैं, इंडिकेट। बोल रहा है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट को हम जनरली इंडिकेट करते हैं, क्यों, क्या बनाता है वो, क्या दिखाता है, नेट प्रॉफिट या loss, bank balance, none of these या कैपिटल फंड, क्या दिखाता है?
डेफिसिट और सरप्लस दिखाता है।
आंसर मत देखना मालिक, है ना।
डेफिसिट और सरप्लस दिखाता है।
तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाते थे तो उसके डेबिट साइड में पैसा बचता था तो उसको सरप्लस बोलते थे, क्रेडिट में बैलेंसिंग फिगर बचता था तो उसको क्या कहते थे, डिफिशियंसी बोलते थे। क्या प्रॉफिट लॉस होता था? देखिए प्रॉफिट लॉस कहां से निकालते थे, ट्रेडिंग एंड पीएल अकाउंट में आता था, जो पैसा बचता था वो प्रॉफिट लॉस कहलाता था।
क्या एनपीओ में इनकम एंड एक्सपेंडिचर बनाने से नेट प्रॉफिट या नेट लॉस निकलता है क्या? इसमें क्या निकलता था? सरप्लस, और नहीं तो क्या बोलते थे उसको? डिफिशियंसी बोलते थे। क्या आपके पास सरप्लस और डिफिशियंसी का ऑप्शन है यहाँ पे? इसका मतलब कि आंसर क्या होगा इसका? थोड़ा सा इस पे भरोसा करो अपने आप पे, ठीक है ना। अभी आप लोग यहाँ आंसर तो देख लीजिएगा, अच्छा डी है, और आंसर देख करके बोल दीजिएगा तब तो कोई बातें नहीं है, लेकिन तुम जरा सोचो कि इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट फायदा नुकसान तो जानने के लिए बनाते हैं, लेकिन उसके रिजल्ट को हम सरप्लस और डिफिशियंसी के रूप में जानते हैं, ना कि नेट प्रॉफिट ना कि नेट लॉस। ये कहां से निकलता है? ये तो ट्रेडिंग अकाउंट और पीएल अकाउंट से निकलेगा। इस अकाउंट से क्या निकलेगा? सरप्लस और डिफिशियंसी। क्या आपके ऑप्शन में कहीं सरप्लस और डिफिशियंसी है? इसका मतलब है कि आंसर इसका क्या होगा? नन ऑफ दिस होगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन कहता है सुपर प्रॉफिट का मतलब क्या होता है? देखो ऑप्शन बाद में ढूंढना, आंसर पहले आपको आना चाहिए। सुपर प्रॉफिट का मतलब क्या होता था? Average profit minus normal profit is equal to super profit. कौन सा चैप्टर है? वैल्यूएशन ऑफ गुडविल, पढ़े थे ना वैल्यूएशन ऑफ गुडविल। तो वैल्यूएशन ऑफ गुडविल में हम लोग super profit is equal to क्या निकालते थे? Average profit minus normal profit. अब क्वेश्चन में ढूंढो तो कहीं लिख रहा वो रहा less than normal profit, above normal profit, average profit या नन ऑफ दीज, इनमें से कौन सा होगा? बोला average profit minus normal profit is equal to super profit. लेकिन अगर मेरे पास कुछ फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन होता तो यहां लिखता, लेकिन किसी भी ऑप्शन में तुमको फॉर्मूला बेस्ड दिख रहा है क्या? नहीं। तो अब देखिए क्या बोल रहा है, बोल रहा लेस देन नॉर्मल प्रॉफिट। देखो क्या बोल रहा, अच्छा ये बताओ ये दोनों में से बड़ा कौन सा है, एवरेज प्रॉफिट कि नॉर्मल प्रॉफिट? ठीक है ना, यानी एवरेज प्रॉफिट बड़ा है किससे? नॉर्मल प्रॉफिट से। तो देखिए इसमें आंसर कौन सा हो सकता है? ए बी सी डी कौन सा? बी और आंसर क्यों हो रहा बी? बी का मतलब क्या हुआ? देखो सामान्य लाभ से अधिक, सामान्य का मतलब, सामान्य का मतलब किससे? बोला नॉर्मल प्रॉफिट से अधिक जो प्रॉफिट होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? इसका मतलब कि अगर बोला नॉर्मल प्रॉफिट से अधिक होना चाहिए, इसका मतलब ये अधिक है ये कम है, क्योंकि अगर यही अधिक हो जाएगा तो माइनस करोगे तो माइनस में रिजल्ट आ जाएगा। इसका मतलब कि नॉर्मल प्रॉफिट से जो प्रॉफिट अधिक होगा उसी को हम क्या बोलेंगे, सुपर प्रॉफिट बोल रहे हैं। तो इसका मतलब कि नॉर्मल प्रॉफिट जरूर क्या है, कम है, और ये वाला क्या है, अधिक है, तभी तो हम इसको माइनस कर रहे होंगे, तो यहाँ पे आंसर आ रहा होगा। आगे देखो, पढ़े हो कि नहीं पढ़े हो ये सब चीज, लेकिन अगर एग्जाम में सीधे क्वेश्चन आएगा तो लगेगा क्या था, कौन वाला था। आप जानते सब है, लेकिन प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है, क्योंकि आपको आते हुए सब बर्बाद हो जाएगा एग्जाम में। इसलिए इन चीजों को देख के जाना, अच्छा इस टाइप से क्वेश्चन दे सकता है यार। फोर नंबर क्वेश्चन आपसे देखिए क्या बोला। फोर नंबर क्वेश्चन कहता है A and B are partners in a firm, C is admitted for one by fourth share. आप क्वेश्चन गायब हो गया और आधा क्वेश्चन आपको कहां दिया है, तो हिंदी में देख लो क्या लिखा है। ए और बी का कौन सा रेशियो पूछ रहा है आपसे, सेक्रीफाइजिंग रेशियो क्या होगा, ये ना पूछ रहा है आपसे। देखिए तो शॉर्टकट तरीका याद करो, ए और बी पार्टनर है किसी फर्म में, पार्टनर है किसी फर्म में, सी को एडमिट किया वन बाई फोर के लिए। क्या आपको यह पता है कि ए और बी का रेशियो क्या था, ओल्ड रेशियो? तो हम लोग क्या पढ़े थे कि अगर ए और बी पार्टनर है किसी फर्म में, इसका ओल्ड रेशियो क्या था मालूम है आपको? बोला नहीं। तो ओल्ड रेशियो जब मालूम नहीं तो ओल्ड रेशियो को हम क्या मानते हैं, इक्वल मान लेते हैं। देखो एक ट्रिकी क्वेश्चन है, बहुत आसान। बोला दोनों मिलकर सी को एडमिट किया कितने के लिए, वन बाई फोर के लिए। आपसे पूछता है कि त्याग अनुपात क्या होगा, मतलब सेक्रीफाइजिंग रेशियो क्या होगा। हम आपको एक चीज पढ़ाए थे कि देखो sacrifice ratio is equal to old ratio minus new ratio. ये होता जरूर है लेकिन हर जगह मत यूज करना बेमतलब में। क्या सिखाए थे शॉर्टकट ट्रिक कि जब ओल्ड पार्टनर वन बाई फोर के लिए न्यू को एडमिट कर रहा है तो इसको वन बाई फोर जब तक ए और बी सेक्रीफाई ना करे इसको मिलेगा क्या कभी भी? तो हम क्या शॉर्टकट ट्रिक दिए थे कि देखो अगर ए इसको कितना दिया मालूम है क्वेश्चन में, बी कितना दिया मालूम है, तो हम क्या सिखाए थे कि जब ओल्ड पार्टनर न्यू पार्टनर को कितना हिस्सा दे रहा है, ये क्वेश्चन में कुछ भी मेंशन नहीं है। तो हम ऐसे क्वेश्चन में एक ट्रिक सिखाए थे तुमको कि देखो उस केस में ओल्ड रेशियो को ही क्या माना जाता है, सेक्रीफाइस रेशियो, क्योंकि तुम कैलकुलेट करोगे तो इज इक्वल टू वही आए। तो आप सोचिए let total profit is equal to one, one minus one by four is equal to, फिर मल्टीप्लाई करके हम बहुत मेहनत करके न्यू रेशियो निकालते थे, फिर ओल्ड रेशियो को न्यू रेशियो से माइनस करो, फिर इज इक्वल टू करो। तो आप सोचिए एक नंबर का क्वेश्चन है तो आप उसके लिए क्या उतना मेहनत करने जाओगे? तो तुमको एक ट्रिक याद रखना खाली क्या बोले थे याद करने के लिए कि ओल्ड पार्टनर न्यू पार्टनर को एडमिट तो कर रहा है, लेकिन ओल्ड पार्टनर में कौन कितना हिस्सा दे रहा है नए पार्टनर को मालूम नहीं, इसके बारे में बोला नहीं, साइलेंट है। तो ऐसे केसेस में ओल्ड रेशियो ही क्या हो जाता है, इसका सेक्रीफाइस रेशियो होता है। तो ए और बी का रेशियो क्या था, कुछ नहीं, तो ओल्ड रेशियो हो जाएगा वन इज टू वन, तो सेक्रीफाइस रेशियो भी क्या हो जाएगा वन इज टू वन। मतलब आंसर देखो तो घूम फिर कर अगर इसका आंसर देखने की कोशिश कीजिएगा तो आंसर कितने सेकंड का है, एक सेकंड में निकाल सकते हो कि नहीं। इसका मतलब कि फोर नंबर का आंसर इसके लिए कौन सा होना चाहिए, ए होना चाहिए वन इज टू वन। समझ रहे हो बात? यानी हम देखें, अच्छा ए और बी पार्टनर है, इसका रेशियो क्या मालूम नहीं, तो जब पार्टनर का रेशियो नहीं मालूम होता है तो क्या होता है, इक्वल होता है, मतलब वन इज टू वन। अब ए और बी इसको कितना दे रहा है, एक बटा चार इसको किससे मिल रहा है मालूम नहीं, और जब नहीं मालूम तो ओल्ड रेशियो ही क्या होता है, सेक्रीफाइस रेशियो। तो ओल्ड रेशियो वन इज टू वन, तो सेक्रीफाइस रेशियो भी क्या हो जाएगा वन इज टू वन। हो गया मेरा क्वेश्चन सॉल्व। फाइव नंबर कहता है आपसे security premium can not be, है ना, अप्लाई। देखो अगर हम दस रुपए के शेयर को बारह रुपए में बेचते थे तो कितने ज्यादा में बेचे, ठीक है, तो शेयर को जितना ज्यादा में बेचा गया उसी को क्या बोलते थे हम लोग, सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व बोलते थे। इस सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व के पैसे का इस्तेमाल कहाँ करते हैं, क्या चीज के लिए करते हैं? देखो सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व कभी भी मेरे कैपिटल को नहीं बढ़ाता, वो मेरी पूंजी को नहीं बढ़ाता। इस पैसे का इस्तेमाल हम कहाँ करते हैं, यदि हम आज प्रीमियम में बेच रहे हैं, मतलब आज हम किसी को शेयर ज्यादा में बेच रहे हैं तो कल को हमको किसी को लॉस में बेचना पड़ सकता है, तो उस लॉस में बेचने पर हमको जो नुकसान होगा उससे हम भरपाई करते हैं उसको। दूसरा, अगर मेरा कोई प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस हो जाता है तो उसका खर्चा करने में, उसका पेमेंट करने में हम इसको मदद करते हैं। या कभी हम किसी को बोनस शेयर देते हैं तो बोनस शेयर देने में इस पैसे का इस्तेमाल होता है। बोनस शेयर का मतलब क्या होता है कि यदि कंपनी बिना किसी पुराने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को बिना पैसे के अगर शेयर अलॉट कर दे तो हम उसको बोनस शेयर बोलते हैं। यानी आप सब मेरे शेयर होल्डर हो, पुराने शेयर होल्डर, हम आपसे पैसा नहीं मांग रहे, लेकिन जितने भी मेरे पुराने शेयर होल्डर हैं सभी को एक एक शेयर फ्री में दे दिया गया, तो हम इसको क्या बोलते हैं, बोनस शेयर। तो फ्री में अगर हम आपको शेयर्स दे देंगे तो मेरा लाइबिलिटी तो बढ़ेगा, लेकिन ये लाइबिलिटी बढ़ेगा और असेट्स में कोई चेंज नहीं हो और कुछ नहीं हो रहा तो बैलेंस शीट तो मिसमैच हो जाएगा। तो ऐसे में बैलेंस हम कहां से करेंगे उस पैसे को, तो प्रीमियम के पैसे से, यानी प्रीमियम का पैसा घटा लेंगे और जितना प्रीमियम में पैसा होगा उतने ही रुपए का हम आपको क्या कर सकते हैं, बोनस दे सकते हैं, शेयर्स दे सकते हैं। तो ध्यान रखना है आपको कि प्रीमियम के पैसे का इस्तेमाल, हम सिर्फ इसी क्वेश्चन को फोकस नहीं कर रहे हैं, कल को आगे चल के अगले साल भी कुछ क्वेश्चन आएगा तो हम इसलिए आपको समझा रहे हैं, नहीं तो ए बी किया हुआ था हम आपको पीडीएफ सेंड कर देते, बोलते याद कर लेना, काम खत्म था। तो आपको ध्यान रखना है कि प्रीमियम के पैसे का इस्तेमाल, यानी 10 का शेयर 12 में बेच सकते हैं, 100 का शेयर 120 में बेच सकते थे, तो जो एक्स्ट्रा पैसा निकल कर आएगा 10 20 जो भी होगा उसको क्या बोलिएगा, प्रीमियम। सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व के पैसे का इस्तेमाल हो सकता है। कहां कहां? पहला बोले कि हम यदि किसी को बोनस शेयर देना चाहते हैं तो पैसा कहां से आएगा, इस पैसे से दोगे। दूसरा बोले हम प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस को अगर खर्च करना कहां से लाएंगे, इसके लिए। और चूंकि शेयर डिस्काउंट पर इशू नहीं होता, डिबेंचर तो होता है ना, तो अगर हम डिबेंचर को इशू कर देंगे डिस्काउंट में तो उसका बोझ किस पे पड़ेगा, कंपनी पे पड़ेगा। तो कंपनी वो लॉस कहां से मेकअप करेगी, तो उस प्रीमियम के पैसे से। यानी discount on issue of debenture, preliminary expenses और बोनस शेयर अगर हम इशू करते हैं तो कंपनी को नुकसान होता है। इस नुकसान से बचने के लिए कंपनी इस्तेमाल किसको करता है, प्रीमियम के पैसे का इस्तेमाल करता है। ये हम शेयर चैप्टर में पढ़ चुके थे। अब यहां पे ऑप्शन देखिए कौन सा हो रहा है, बोनस शेयर होगा, प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस होगा, डिस्काउंट राइट ऑफ करने में डिबेंचर को होगा। इसका मतलब आपसे बोल रहा है security premium can not be applied, नहीं इशू किया जा सकता, तो कौन सा होगा, ए नंबर हो जाएगा इसका आंसर। इसके बाद 6 नंबर क्वेश्चन, डिबेंचर होल्डर को क्या मिलता है? डिबेंचर होल्डर को क्या मिलता है कंपनी से? डिविडेंड, इंटरेस्ट मिलता है। तो साफ साफ होगा इसका आंसर, डिबेंचर होल्डर को रिसीव क्या होता है, इंटरेस्ट ही रिसीव होता है, ब्याज मिलता है। डिविडेंड मत लिख देना एग्जाम में। बोल रहा है balance of forfeited share account after reissue of forfeited share is to be transfer. बोल रहा है आपसे कि शेयर से पैसा नहीं मिला तो कॉल्स इन एरियर, बोला उसको जब्त कर लो, तो जब्त करने वाली एंट्री पास कर लिए, और जब्त करने के बाद हम उसको री इशू कर देते हैं। देखो लिखा हुआ री इशू कर दिए। बोला री इशू करने के बाद जो पैसा बच जाता है उसको ट्रांसफर कर देते हैं। कहां पे करते थे? कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर करते थे। एंट्री याद है ना शेयर वाला, तो शेयर को फॉरफिट कर लिए, री इशू कर दिए। री इशू करने के बाद भी अगर पैसा बच जाए, चाहे पार्टली हो चाहे वो फुल्ली हो, क्योंकि यहाँ ना पार्टली बोला ना फुल्ली बोला, ठीक है ना। तो बोला कहाँ ट्रांसफर करते हैं, तो कैपिटल रिजर्व। तो मेरा आंसर इनमें से कौन सा हो जाएगा, बी।
डिप्रेशन कैसे बन सकता है रिजर्व का?
क्या बोल रहे हैं?
कैपिटल रिजर्व का डिप्रेशन कैसे बन सकता
कैपिटल रिजर्व ऐसे ही लिख सकते हो जो यहां लिख रहा है, हाँ उसी का डेफिनेशन हो जाएगा कैपिटल रिजर्व।
वही।
एट नंबर बोल रहा है financial statement are, financial statement क्या होता है, पूछ रहा आपसे कि इनमें से फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होता है।
रिकॉर्डेड है
फाइनेंशियल स्टेटमेंट समझते हो क्या होता है?
हाँ, पोजीशन जो बताता है।
बिजनेस का पोजीशन क्या है, उसकी आर्थिक स्थिति क्या है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बोलते हैं। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट इनमें से है क्या है?
रिकॉर्डेड
रिकॉर्डेड फैक्ट्स होता है। रिकॉर्डेड फैक्ट्स का मतलब जानते क्या हुआ?
जो रिकॉर्डिंग
मतलब बिजनेस में हम कोई भी ट्रांजैक्शन लिखेंगे किस बेस पे लिखोगे? जो फैक्ट है उसके बेस पे लिखेंगे। फैक्ट है का मतलब बिल हमको ला के दो तो हम लिखेंगे, बिल नहीं है मेरा मालिक ही क्यों ना, उसको बोलने से हम नहीं लिख देंगे। अगर मशीन खरीदे पांच लाख का, मालिक आया बोला लिख दो पांच लाख का मशीन आया, तो उसको बोलने से थोड़ी लिख देंगे। फैक्ट दो मतलब क्या दो? Bill, invoice, voucher, cash memo, ये हमारे लिए क्या है? एविडेंस है। जब तक मुझे ये चीजें नहीं मिलेगी हम बिजनेस के ट्रांजैक्शन को नहीं रिकॉर्ड करेंगे। इन्हीं चीजों को यानी बिल, इनवॉइस, कैश मेमो, है ना, इन चीजों को हम लोग क्या, वाउचर्स, इसको हम क्या मानते हैं? फैक्ट मानते हैं। और बिजनेस के ट्रांजैक्शन को इसी फैक्ट के बेस पर रिकॉर्ड किया जाता है। ये सब चीज नहीं मिलेगा हम रिकॉर्ड नहीं कर सकते।
हो सकता है
ठीक है, धमकाएगा तो जॉब छोड़ देंगे, क्योंकि कल को तुम्ही को फंसा देगा, है ना। धमका दिया रिकॉर्ड कर लिए, अब बाद में कल को तुम्ही से हिसाब मांग रहा, कहां गया पैसा, लाओ मेरा दस लाख, तो दो लाख कमाएंगे नहीं बॉस से, दस लाख भरेंगे, उससे बढ़िया जॉब छोड़ देना चाहिए हमको तेरा जॉब।
नहीं, ऐसा हो सकता है।
चलिए एट के बाद नाइन नंबर, हाँ सर ट्रू फॉल्स याद कीजिए, कुछ दिन पहले आपको बताए थे कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में, एमसीक्यू क्वेश्चन में सिर्फ एमसीक्यू ही रहेगा ऐसा कोई जरूरी नहीं है। फिल इन द ब्लैंक्स भी हो सकता है, ट्रू फॉल्स भी हो सकता है, चार ऑप्शन में से किसी एक को चुनना भी पड़ सकता है। सबका मतलब एमसीक्यू की कैटेगरी में आता है, इसलिए आपको प्रैक्टिस तो सबको करना है। यहां देखिए क्या बोला, state whether the following statement are true और फॉल्स। छह क्वेश्चन तुमको दिया था इसमें। बोल रहा है interest receive on endowment fund is revenue income. Endowment fund लिखा हुआ, फंड, एंडोमेंट फंड, इससे जो इंटरेस्ट मिलता है वो रेवेन्यू इनकम होता है। देखो एंडोमेंट फंड रेवेन्यू नहीं है, लेकिन उस पर जो इंटरेस्ट मिलता है वो क्या होता है? रेवेन्यू होता है, क्योंकि जब तक ये फंड जमा रहेगा तब तक आपको क्या मिलता रहेगा? इंटरेस्ट। मतलब तुम ऐसे सपोज करो, बैंक में हम फिक्स डिपॉजिट किए तो क्या बार बार होगा? फिक्स डिपॉजिट रोज करते हैं हम लोग, लेकिन उस फिक्स डिपॉजिट पर इंटरेस्ट मिलेगा कब तक? जब तक वो डिपॉजिट रहेगा तब तक हमको क्या होता रहेगा? इंटरेस्ट मिलता रहेगा। तो इंडोमेंट फंड के बारे में नहीं पूछ रहा, इंडोमेंट फंड से जो इंटरेस्ट मिलेगा वो बोल रहा है क्या वो रेवेन्यू इनकम यानी बार बार होने वाला इनकम है? हाँ है, तो ट्रू।
सर कभी कभी बैलेंस शीट में जोड़ देता है।
हाँ बैलेंस शीट में जोड़ेंगे ना, क्योंकि फंड इंक्रीज कर जाएगा।
रेवेन्यू में नहीं दिखाता है, रेवेन्यू दिखाता ही नहीं।
कोई बात नहीं, बात एक ही है, हम उसको रेवेन्यू ट्रीट करें, लेकिन एक्चुअली तुमसे ट्रू फॉल्स पूछ रहा ना, बोल रहा वो क्या होता है, तो रेवेन्यू होता है। जैसे देखिए आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस को पीएनएल अकाउंट में डेबिट साइड लिखते थे, लेकिन वही पैसा कहां लिखते थे आप? बैलेंस शीट में लिखते थे। तो हमसे वो कंसेप्ट नहीं पूछ रहा, बैलेंस शीट में होने का मतलब कि वो रेवेन्यू नहीं है, ऐसा नहीं होता। बैलेंस शीट स्टेटमेंट है, तो ऐसा मत सोच ले, कुछ लोग याद कर लेते हैं बैलेंस शीट में वो आइटम गया मतलब वो रेवेन्यू नहीं है, ऐसा बात नहीं है। रेवेन्यू और बैलेंस शीट का एक सिस्टम अलग है। बैलेंस शीट एक स्टेटमेंट है जो मेरे बिजनेस में साल के अंत में मेरी स्थिति क्या है वो उसको दिखाता है, कितना लेना है कितना देना है वो सब दिखाता है। इसका मतलब बैलेंस शीट के अंदर जो आइटम है वो रेवेन्यू भी हो सकता है, बैलेंस शीट के अंदर जो आइटम वो कैपिटल नेचर भी हो सकता है। तो बैलेंस शीट के अंदर में है मतलब वो कैपिटल ही होगा, ऐसा कसम नहीं खाना है। अगर ऐसा होता तो नेट प्रॉफिट क्या होता बताओ? नेट प्रॉफिट होता है ना बैलेंस शीट में, तो नेट प्रॉफिट क्या होता है? कैपिटल नेचर। हर साल प्रॉफिट होगा या नहीं तो क्या होगा? लॉस होगा। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, प्रीपेड एक्सपेंसेस, हर बार का खर्चा है, इनकम है। तो इसलिए दिमाग में रखना है कि बैलेंस शीट के अंदर का आइटम कैपिटल ही होगा, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। हाँ, बस ध्यान रखना है जो रिपीटेड नेचर का है उसको रेवेन्यू बोलेंगे, और जिसके रिपीट होने का चांस बिल्कुल भी नहीं है तो वही कैपिटल नेचर। बस हमको इतने मतलब है। बाकी वो कहां लिखते हैं वो तो तुम उस चैप्टर में पढ़ोगे ना कि तुम कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हो, एनपीओ पढ़ रहे हो कि ट्रेडिंग पीएल पढ़ रहे हो, वो चैप्टर पर डिपेंड होता है कि तुम कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हो। तो यहां ध्यान रखना है, बोला इंटरेस्ट रिसीव, हम इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं, हम इसका तो बात ही नहीं कर रहे। तो इंडोमेंट फंड में पैसा जब तक डिपॉजिट रहेगा इंटरेस्ट मुझे तब तक मिलता रहेगा। मतलब ये जो इंटरेस्ट है ये एक तरह का रेकरिंग इनकम है जो बार-बार रिपीट हो रहा है। इसका मतलब कि इनकम कौन सा हो जाएगा? रेवेन्यू नेचर हो जाएगा।
इसके बाद बोल रहा है capital item are entered into income and expenditure account. Capital item, capital item मतलब समझ रहे हो, नॉन रिकरिंग नेचर है ना, यानी रेवेन्यू नेचर नहीं है। कैपिटल नेचर का आइटम कहां जाएगा? बैलेंस शीट में जाएगा। जो आइटम बार बार, जो इनकम या जो एक्सपेंसेस बार बार रिपीट नहीं होता वो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में नहीं जाता, वो कहां जाता है? बैलेंस शीट में। मोबाइल फोन परचेज कर लिए, पैसा खर्च हुआ। बिल्डिंग खरीद लिए, फर्नीचर खरीद लिए, ट्रक खरीद लिए, खर्च है कि नहीं है? लेकिन क्या ये खर्च बार बार होगा? तो ये खर्च जब बार बार नहीं होगा, इसका मतलब इन खर्चों को हम खर्च नहीं मानते, इसको हम असेट मानते हैं, है ना। ट्रक खरीद लिए, ट्रेडिंग पीएल में लिखोगे कि बैलेंस शीट में? बैलेंस शीट में लिखो, क्योंकि वो आपके असेट को बढ़ा रहा है। बिल्डिंग खरीद लिए, बैलेंस शीट में लिखोगे। फर्नीचर खरीद लिए, बैलेंस शीट में लिखोगे। क्यों? क्योंकि ये खर्च है ही नहीं, ये संपत्ति है, इसलिए इसको बैलेंस शीट में liability side, sorry balance sheet में असेट साइड लिखते हैं। इसलिए बोला कि कैपिटल आइटम क्या कौन सा है? इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट लिखते हो? बिल्कुल नहीं, इसको कहां लिखते हो आप? बैलेंस शीट में लिखते हो, ठीक है। करा आपसे, a partnership can be formed only a legal business. Partnership सिर्फ और सिर्फ किया जाता है लीगल बिजनेस के लिए। क्या इनलीगल बिजनेस के लिए पार्टनरशिप नहीं होता है? कैसे नहीं होता? होता है। समझ रहे बात? हम सब मिलकर आज बैंक में डाका डालेंगे और जो प्रॉफिट होगा उसको आपस में मिलकर बांट लेंगे, बराबर मेहनत बराबर, प्रॉफिट लॉस बराबर बराबर। पार्टनरशिप हुआ कि नहीं हुआ? तो यहां तो क्वेश्चन में कहता है ट्रू, तो इसको तो फॉल्स बोलना चाहिए। देखो इनलीगल बिजनेस के लिए पार्टनरशिप होता है, ऐसा नहीं नहीं होता, होगा, लेकिन क्या यह पार्टनरशिप लीगल कहलाएगा? आप इसका रजिस्ट्रेशन करा सकते हो? गवर्नमेंट आपको परमिशन देगी ऐसे काम के लिए? तो अब ऐसे ऐसे चीजों के लिए जो गवर्नमेंट अप्रूव्ड ही नहीं है, लीगल ही नहीं है, कानून उसको मान्यता ही ना दे, अब तुम जबरदस्ती कहोगे हाँ पार्टनरशिप तो हुआ, तो उसको थोड़ी ना पार्टनरशिप माना जाएगा। लॉ की नजर में सिर्फ और सिर्फ ध्यान रखना है कि जो लीगल बिजनेस है उसके लिए ही हम पार्टनरशिप कर सकते हैं। इनलीगल बिजनेस के लिए अगर आप पार्टनरशिप करते भी हो तो हम उसको पार्टनरशिप नहीं मानते। ग्यारह हो गया। बारह नंबर कहता आपसे, when a partner is admitted there is dissolution of the firm. जब किसी साझेदार का प्रवेश होता है तो हम उसे एडमिशन ऑफ अ पार्टनर बोलते हैं।
ठीक है, उसका नाम यहाँ कौन सी दे रहा है?
नहीं सर,
डिसोल्यूशन ऑफ द फर्म होगा क्या? बोला जब किसी साझेदार का प्रवेश होता है तब फर्म का विघटन होता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं?
Reconstitution.
Admission of a partner, reconstitution of a partner बोल सकते हैं। यहाँ पे डिसोल्यूशन ऑफ अ पार्टनर नहीं बोलते, ठीक है ना।
End of partnership, end of old partnership.
हाँ हाँ, हालाँकि ध्यान रखना है ये कि जब हम किसी नए पार्टनर को एडमिट करते हैं तो जो ओल्ड पार्टनरशिप फर्म है हम उसको फर्म को क्या करते हैं, पार्टनरशिप फर्म को क्या करते हैं हम ना, रिकंस्टिट्यूशन करके फिर से हम नया पार्टनरशिप फर्म तैयार करते हैं। क्यों? क्योंकि डीड में पहले दो लोगों का नाम था, अब क्या हो जाएगा तीन। पहले कैपिटल अलग अलग था, अब एक और आ जाएगा, कैपिटल चेंज हो जाएगा, तो हम उसको रिकंस्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशिप बोल सकते हैं, डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म नहीं करते। डिसोल्यूशन का मतलब क्या होता है कि अगर एक्स वाई और जेड पार्टनर थे तो तीनों ने मिलकर फर्म, तीनों ने मिलकर ये डिसाइड किया कि फर्म को बंद कर दो और दोबारा नियर फ्यूचर में हम इस फर्म को कभी शुरू नहीं, मतलब फाइनली क्लोज करना। यानी एक्स वाई जेड का पार्टनरशिप फर्म था, तीनों ने मिलकर डिसाइड किया कि फर्म को बंद करो, फर्म की सारी संपत्ति को बेच देंगे, बेचने के बाद जो पैसा आएगा उससे हम एक एक करके अपना कर्ज चुका देंगे और फाइनली फर्म को बंद कर देंगे। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? डिसोल्यूशन। तो क्या किसी साझेदार का एडमिशन होगा तो उस समय डिसोल्यूशन करने जाओगे तुम? तो रिकंस्टिट्यूशन हो सकता है, डिसोल्यूशन नहीं हो सकता। इसीलिए इसका आंसर दिया हुआ है मालिक यहाँ पे फॉल्स। आगे, goodwill of the firm is a part of current assets. आप ही सोचिए ना कैसा मूर्ख वाला बात बोल रहा है, ठीक है। यहां देखो आंसर क्या लिखा हुआ है, गुडविल करंट असेट्स होता है,
वो बुक के अनुसार होता है।
ठीक है। देखो अगर हम असेट की बात करेंगे तो असेट दो तरह का होता है, है ना। एक होता है आपका करंट असेट्स, दूसरा क्या होता है नॉन करंट असेट, जिसको आप क्या बोलते हो, फिक्स असेट्स भी बोलते हो। जो नॉन करंट असेट्स होता है उसका दो पार्ट होता है, एक टेंजिबल, दूसरा इनटेंजिबल असेट्स, ठीक है। और जो गुडविल होता है वो किसका पार्ट होता है, है ना, goodwill intangible, goodwill, copyright, patent, trademark किसमें आता है, इनटेंजिबल असेट्स में आता है। अब देखिए इनटेंजिबल किसका पार्ट है, नॉन करंट असेट्स का कि करंट असेट्स का? नॉन करंट असेट्स का। यहां से क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, बोल रहा goodwill of the firm is the part of current assets. Firm का गुडविल करंट असेट्स का हिस्सा होता है, नहीं होता है सर, करंट असेट्स नहीं, वो किसका होता है, नॉन करंट असेट्स का हिस्सा। तो ये इसका पार्ट ना है। इसका मतलब है कि क्वेश्चन जो आप यहां देख रहे हैं ज्ञान ट्रू, अगर ऐसा एग्जाम में लिख के जाइएगा तो बर्बाद हो जाइएगा। इसका आंसर क्या होगा, फॉल्स, ठीक है।
आगे, the balance of forfeited share are represent a capital loss. बोल रहा है जो बैलेंस फॉरफिटेड शेयर्स का बच गया उसको, है ना, बोल रहा जो अंश हम जब्त किए उससे जो पैसा बच गया वो हानि को दिखाता है, लॉस हो गया, वो तुम्हारे लिए क्या है, उल्टा फायदा ना हो गया उल्टा, कि हम तुमसे तुम्हारा शेयर जब्त किए तो तुम्हारा पैसा हम रख लिए, उसके बाद उस शेयर को हम बेच दिए, जो लॉस होना था हो गया, जो पैसा बच गया, जो लॉस हुआ तो मेरा लॉस थोड़ी होगा, वो तुमसे जो जब्त किए उससे हम रिकवर कर लेंगे। अब फिर भी अगर कुछ पैसा बच जाए तो कैपिटल रिजर्व बोलते थे। तो कैपिटल रिजर्व एक तरह का तुम्हारे लिए क्या है, इनकम है, प्रॉफिट की तरह दिख रहा है, क्योंकि शेयर भी तुमसे जब्त कर लिए, तुम्हारा पैसा भी रख लिए और उसके बाद उस शेयर को बेच भी दिए, जो लॉस हो रहा था तुम्हारा, तुमसे जो पैसा रिकवर किया उससे ही भर लिए। अब फिर भी अगर कुछ बच जाए तो उसको प्रॉफिट ना कहोगे, उसको लॉस कैसे कहेंगे आप। तो कैपिटल रिजर्व का पैसा तुम्हारे फर्म के लिए प्रॉफिट की तरह शो होता है, ना कि लॉस की तरह। इसका मतलब कि इसका आंसर क्या है, गलत है, फॉल्स होगा। अब देखिए यहां से ये आपसे पूछ रहा है distinguish between receipt and payment account and income and expenditure account. Receipt and payment account और इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट के बीच का डिफरेंस लिखिए। देखिए यहां पे ना हमको इसी को नहीं देख के चलना है, है ना, अपने मन से, अपने बुद्धि, अपने विवेक से काम करना है, हाँ, क्योंकि इसको अगर देख के छापना शुरू करोगे तो ये बहुत छोटा सा टॉपिक लिखा हुआ है। अब ऐसा नहीं कि आपको एकदम बीस बीस पॉइंट लिख देना पड़ा। अगर आपसे पूछ रहा है ये क्वेश्चन चार नंबर के लिए चार पॉइंट लिखो, तीन नंबर है तो तीन चार पॉइंट लिख दो, एक बढ़ा के लिख देना ताकि कम ना हो, ठीक है। देखिए बोल रहा है रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट और इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट के बीच का डिफरेंस लिखो। पहला डिफरेंस क्या लिखोगे कि रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट का नेचर ये क्या होता है, रियल अकाउंट होता है, क्योंकि ये कैश अकाउंट के बदले बनाया जाता है। और ये वाला क्या होता है, नॉमिनल अकाउंट होता है, क्यों? क्योंकि ये पीएल अकाउंट के बदले बनता है, ठीक है ना। यानी ये बनता है कैश बुक के बदले, इसलिए रियल अकाउंट होता है कैश बुक, तो ये भी क्या हो गया, रियल अकाउंट। और ये बनता है ट्रेडिंग एंड पीएल के बदले, तो ट्रेडिंग पीएल नॉमिनल अकाउंट है, तो ये भी क्या हो जाएगा, नॉमिनल अकाउंट हो गया। इसके बाद क्या बोले हम आपको कि देखो ये वाला होता है अक्रूअल बेसिस नहीं, कैश बेसिस पर, ठीक है ना। यानी रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट जो होता है वो होता है कैश बेसिस पर। कैश बेसिस का मतलब होता है पैसा आया या गया तो रिकॉर्ड करेंगे, आने वाला है दे देंगे रिकॉर्ड नहीं होगा, इसको बोलते हैं कैश बेसिस। जबकि ये कैसे होता है, ये हमेशा अक्रूवल बेसिस पर है। अक्रूवल बेसिस का मतलब आया या आने वाला है, चला गया या दे देंगे, उन दोनों को रिकॉर्ड करना है। इसको हम क्या बोलते हैं, अक्रूवल बेसिस। सिर्फ करंट ईयर का एक्सपेंसेस वो होना चाहिए। तो ये बनता है तुम्हारा कैश बेसिस, ये बनता है कैसे, अक्रूवल बेसिस पर। इस अकाउंट के डेबिट साइड में हम जो पैसा आया उसको रिकॉर्ड करते हैं, जो चला गया उसको क्रेडिट में रिकॉर्ड करते हैं। जबकि इसमें क्या होता है, उल्टा होता है, याद कीजिए, पहले एक्सपेंडिचर होता है, बाद में क्या होता है, इनकम। यानी इसके डेबिट साइड में हम खर्चों को रिकॉर्ड करते हैं और क्रेडिट साइड में हम क्या रिकॉर्ड करते हैं, इनकम रिकॉर्ड करते हैं। उल्टा काम होता है। इसके बाद इसमें रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में ओपनिंग बैलेंस ऑफ कैश या बैंक होता है ना, यानी इस अकाउंट में ओपनिंग या closing cash, sorry opening cash या बैंक बैलेंस, इसके डेबिट साइड में लिखकर हम उसको शुरुआत करते हैं और क्रेडिट साइड में बाई बैलेंस बीडी लिख करके क्लोजिंग कैश का या closing balance bank, bank balance लिख के हम उसको क्लोज कर लेते हैं। जबकि इसमें क्या होता है, कोई भी ओपनिंग या कोई भी क्लोजिंग कैश का बैलेंस नहीं रिकॉर्ड करते हैं। समझ गए बात? तो इस तरह से करके तुमको क्या करना है, दो चार पांच डिफरेंस लिख देना है, हो गया काम खत्म।
एक और कैपिटल
हाँ जो भी है, हम ये भी बोल सकते हैं, इसके इसी का डिफरेंस में तुम लिख सकते हो कि इसमें जो बैलेंस बचता है हम उसको क्या बोलते हैं, बाई बैलेंस सीडी, यानी क्लोजिंग कैश और क्लोजिंग बैंक बैलेंस लिखते हैं। जबकि इसमें जो बैलेंस बचता है उसको सरप्लस या नहीं तो डिफिशियंसी लिख के क्लोज करते हैं।
बैंक ओवरड्राफ्ट
हाँ अपोजिट बचेगा तो बैंक ओवरड्राफ्ट। तो ये कुल मिलाकर के रिसीप्ट एंड पेमेंट का डिफरेंस हो जाएगा।
अभी बहुत
सोलह नंबर क्वेश्चन देखो, इस टाइप का क्वेश्चन मेरे हिसाब से, मेरे विचार से एग्जाम में आने का चांस तो है वो थोड़ा ज्यादा होता है इस बार के लिए, क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन करंट ईयर अभी दो हज़ार तेईस का एग्जाम देखेंगे आप तो दो हज़ार तेईस के एग्जाम में मैक्सिमम क्वेश्चन फाइव मार्क्स का है, तो फाइव मार्क्स बहुत कम नंबर होता है, इसलिए बहुत बड़ा क्वेश्चन बवंडर तो देगा नहीं, तो एनबीओ चैप्टर से इस टाइप का क्वेश्चन जो है उसका आने का चांस बहुत ज्यादा होता है। देखो बोला subscription receive during the year ending इकतीस मार्च दो हज़ार सत्रह, इकतीस मार्च दो हज़ार सत्रह में ईयर एंडिंग हो रहा है, देखो ईयर एंडिंग हो रहा है, इसका मतलब है कि एक जनवरी दो हज़ार सत्रह से शुरू होता होगा और इकतीस दिसंबर को खत्म होता होगा, मतलब कैलेंडर ईयर लेके चल रहा है। मतलब ये वाला इनकम कब का होना चाहिए, नहीं मेरा करंट ईयर कौन सा है, दो हज़ार सत्रह मेरा करंट ईयर है। बोल रहा है पैसा इस तरह से मिला सोलह सत्रह अठारह, देखो सोलह का मतलब क्या होता है कि दो हज़ार सत्रह में हमको कुल मिलाकर चार हजार चार सौ साठ मिला, यानी मिला है चार हजार चार सौ साठ, जिसमें से अस्सी रुपया कब का है, दो हज़ार सोलह का है, मतलब कब का है, पिछले साल का है।
इसके बाद 4460 में 160 रुपया कब का है? 2018 का है, मतलब कब का है? अगले साल का। यानी ये हो गया पिछले साल का और ये वाला कब का हो गया? अगले साल का। तो तुम ही सोचो, टोटल सब्सक्रिप्शन रिसीव 4460, उसमें इतना हो गया पिछले साल का, ये क्या हो गया अगले साल, तो पिछला और अगला सब हटा दो, तो माइनस करेंगे तो क्या निकलेगा? करंट ईयर का कितना पैसा था। तो करंट ईयर का अगर इसमें से इन दोनों घटा तो ये ना निकलेगा। तो हम क्या करेंगे, या तो हम हमारे फॉर्मेट के अकॉर्डिंग चलेंगे। आपके बुक में फॉर्मेट क्या लिख रहा था? Total subscription receive during the year, तो ये वाला लिखोगे, हड़बड़ाना मत। और उसमें से हम ये वाला पैसा और ये वाला पैसा, ओपनिंग
ओपनिंग और ये आउटस्टैंडिंग क्लोजिंग
आउटस्टैंडिंग और ये वाला हो गया क्लोजिंग एडवांस, यानी ये हो गया ओपनिंग आउटस्टैंडिंग और ये वाला क्या हो गया? क्लोजिंग एडवांस। इन दोनों को हम क्या करते हैं? माइनस करते हैं।
आए
इज इक्वल टू घूम फिर करके आएगा कितना, तो आप आपके फॉर्मेट के अकॉर्डिंग चल सकते हो, ठीक है ना।
बयालीस सौ बीस।
यानी ऐसे लिख सकते हो, या तुम डायरेक्टली ये लिख सकते हो कि इस करंट ईयर में तुमको पैसा कितना मिला, तो करंट ईयर में आप डायरेक्टली लिख सकते हैं कितने रुपए का पैसा मिल रहा है आपको, 4220 मिल रहा है। तो अगर आप फॉर्मेट बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व करना चाहते हो तो आपको पता है कि 4460 में इन दोनों को माइनस कर देना तो वही आएगा। हाँ जी मालिक, दोनों सही होगा। या फिर आप डायरेक्ट क्या लिख सकते हो कि सब्सक्रिप्शन 2017 मेरा करंट ईयर है तो 17 में कितना मिला, 4220 मिला, यानी 4220 रुपया ये हो गया रिसीव्ड। और रिसीवेबल कितना है ये तो निकालना पड़ेगा। तो आप ही सोचिए, 450 मेंबर है और हर मेंबर कितना देगा, 10 रुपया देगा। तो 450 मेंबर अगर 10 रुपया करके देता तो 4500 मिलता। 4500 में मिला है 4220, इसका मतलब कि कितना उधार रह गया, 280। तो इसका मतलब कि 280 रुपया मेरा रह गया, ये हो गया क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग। तो घूम फिर करके कितना आ गया, तो यही तुम्हारा आंसर हो गया एक मिनट में।
चालीस सही होगा।
अब इसी चीज को बोल रहा है आपसे कि बोला कि देखो, बोल रहा है आगे, रुपीज 90 वेयर एरियर फॉर 2016, 2016 में यानी पिछले साल 90 रुपया उधार था, तो 90 रुपया में कितना रुपया दे दिया, 80 रुपया दे दिया। इसका मतलब कि इस साल जब हम बैलेंस शीट बनाएंगे तो इस साल के बैलेंस शीट में 10 रुपया मेरा क्या रहेगा, अभी भी पैसा रह जाएगा उधार, असेट साइड में लिखोगे। यानी इस साल का बैलेंस शीट बनाएंगे, पिछले साल के बैलेंस शीट में 90 रुपया बैलेंस शीट में असेट साइड था, बोला 80 मिल गया, तो अभी कितना रह गया? तो बैलेंस शीट बनाइएगा, जब भी ध्यान रखिएगा बैलेंस शीट एकदम अनंत काल तक चलता रहता है। जब तक किसी से पैसा, सपोज कीजिए मुझे आपसे पैसा लेना है, पूरा साल खत्म हो गया और साल के आखिरी दिन भी आपसे पैसा नहीं मिला, बैलेंस शीट में लिखेंगे कि नहीं लिखेंगे? क्योंकि एसेट्स है मेरा। सोचे अगले साल मिलेगा, अगला पूरा साल बीत गया फिर भी पैसा नहीं दिए, तो क्या बैलेंस शीट से हटा दें उसको? तब भी हम उसको बैलेंस शीट में लिखेंगे। और उसके अगले दो तीन चार पांच साल तक जब तक पैसा नहीं दोगे तब तक हम उसको बैलेंस शीट में लिखेंगे। जिस दिन आप हमको पैसा दे देंगे उस दिन हम अपने बैलेंस शीट से उसको हटा देंगे, लेकिन जब तक नहीं हटेगा जब तक आप हमको पैसा नहीं दे देते। तो सोचिए ना कि नब्बे रुपया आपके बैलेंस शीट में उधार था पिछले साल, इस नब्बे में इस साल कितना मिला? अस्सी, मतलब पिछले साल का दस रुपया क्या लिखना होगा, आज भी अपने बैलेंस शीट में लिखना पड़ेगा हमको। बोल रहा आगे, calculate the income from subscription in the income and expenditure account. बोला इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाओ और उसमें दिखाओ कि कितना इनकम लिखोगे उसमें। और दूसरा साथ साथ बोल रहा है आपसे आगे, और कुछ है नहीं, बस तो क्वेश्चन आसान बन गया। बैलेंस शीट तुमको बनाने नहीं बोला,
चार नंबर दे देगा डायरेक्ट शॉर्टकट में बना देंगे तो।
चार हो चाहे वो दो हो, बिल्कुल देगा, काहे नहीं देगा,
पहले करना
ठीक है। देखिए नहीं सॉल्व किया होगा,
ऊपर होगा सर। ऊपर जाइए सर। बहुत लॉन्ग से बनाया था।
देखो,
बस बस वो भी वही है।
ठीक है। कैलकुलेशन ऑफ इनकम चार हजार दो सौ बीस करंट ईयर लिख लिया। अब उसमें से चार सौ पचास मेंबर अगर दस रुपया करके देता तो पैंतालीस सौ मिलता, तो एक्चुअल में चार हजार दो सौ बीस रुपया ही हमको मिला, मतलब मिलना पैंतालीस सौ था और बयालीस सौ बीस मिला। इसका मतलब है कि आउटस्टैंडिंग लग गया, माइनस कर देंगे, यहाँ कुछ लिखा होगा है नहीं, ठीक है, सॉरी हाँ ठीक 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 है, कितना दो सौ बीस, दो सौ अस्सी, तो इसका मतलब कुल मिला कितना आता पैंतालीस सौ, तो यहाँ कुछ लिखा नहीं है, बोले आपको कि मिस्टेक हो गया, बस काम खत्म हो गया।
सारे
अब आपको बोला कि इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट पे उसको रिकॉर्ड करो, तो ये वाला कौन सा अकाउंट है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट है, तो पहले नॉमिनल अकाउंट था, तो पहले हम एक्सपेंसेस लिखते हैं, बाद में क्या लिखते हैं इनकम। तो आपके लिए इनकम कितना हुआ पैंतालीस सौ, तो लिख दीजिएगा इनकम पैंतालीस सौ। बैलेंस शीट बनाने नहीं बोला यहाँ, यहाँ नहीं बोला शो करने के लिए बैलेंस शीट, लेकिन फिर भी यहाँ देखिए क्या किया, शो कर दिया। तो तुम भी रिस्क मत लेना, शो करके बनाना, नहीं बोलेगा तो कोई बात नहीं, तब भी पोस्ट कर देंगे, बहुत बड़ा मेहनत नहीं लग जाएगा आपका। बैलेंस शीट में देखो क्या बोला, बैलेंस शीट में इस सब्सक्रिप्शन हो गया किसका, एडवांस 160, कहां से आया, हमारे क्वेश्चन में था 160 रुपया हमको सब्सक्रिप्शन यानी चंदा, सब्सक्रिप्शन हमारे लिए इनकम है। अगले साल का पैसा इस साल मिल गया तो मेरे लिए लायबिलिटी है, मतलब इनकम रिसीव इन एडवांस। तो अगर हम आपसे पैसा मिलना था, अगर हम आपसे एडवांस में ले लें तो इनकम अगर एडवांस में मिलता है तो लायबिलिटी हो जाता है। तो बैलेंस शीट में गए, लायबिलिटी साइड लिख दी 160। इसके बाद क्या बोले थे कि देखिए पिछले साल 90 रुपया ड्यू था, 80 मिल गया, तो 10 रुपया आज भी मेरा क्या है, ड्यू है, मतलब मिलेगा। तो बैलेंस शीट के असेट साइड में देखिए लिख दिए 2016 का कितना रुपया, 10 रुपया। और इस साल का ये वाला 280 रुपया मिलने वाला है, मिल थोड़ी गया, तो मिलने वाला है तो अक्रूड, अक्रूअल कंसेप्ट है इसलिए इनकम है, लेकिन साथ ही साथ मेरे लिए क्या है, असेट भी तो है, तो दो अस्सी रुपया ही, यानी इस साल कुल मिला के कितना उधार लग गया मेरा, 290 आपका असेट्स हो गया। तो खाली पोस्ट कर देना, इतना छोटा सा क्वेश्चन है। 14, हाँ अरे क्वेश्चन जैसे तैसे दे दिया। अच्छा हाँ ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, बनना सब है। बोला आपसे अजय और विजय पार्टनर है किसी फर्म में, कैपिटल दिया है 30,000 10,000 रेस्पेक्टिवली, क्या सॉल्व करना वो देख लो पहले। बोल रहा है profit and loss appropriation account बनाना है और कुछ नहीं बनाना है। पीएल अप्रोप्रिएशन बनाओगे तो क्रेडिट साइड में लिखते थे बाई पीएल, और क्रेडिट साइड में क्या लिखते थे, interest on drawings. PL appropriation में दो चीज बनता है, क्रेडिट प्रॉफिट लिखते हैं और interest on drawings. Debit side में लिखते थे salary, commission, interest on capital, reserve, और जो बचता था प्रॉफिट उसको पीएल अकाउंट पीएल रेशियो में बांट देते थे। यही ना काम है। जरा देखो मेरे जरूरत का जो चीज होगा ट्रांसफर करते चल जाएंगे, ठीक है ना। तो देखिए कैपिटल दिया हुआ है 30,000 और 10,000, इस कैपिटल का काम कहाँ आएगा, इंटरेस्ट निकालने में, तो डेबिट में लिख देंगे। करा है the trading and profit loss before taking interest, देखो जब बिफोर लिख दे तो इग्नोर करो, आफ्टर लिखे तो जोड़ देना, ठीक है। बिफोर लिखोगे, बिफोर जहां है इग्नोर, बिफोर का मतलब इग्नोर करना, और आफ्टर लिखा है तो ऐड करना। एग्जाम में कंफ्यूज होंगे तो आफ्टर का मतलब होता है ऐड, तो जोड़ देना। आफ्टर का मतलब ए से शुरू हुआ, ए का मतलब एडिशन। तो आफ्टर जहां लिख दे, after the payment of salary commission, ये वो जहां आफ्टर लिख दे तो ध्यान रखिएगा पहले उसको जोड़ देना है प्रॉफिट के साथ, तब लिखना है उसको। ओए पढ़ लिया सब क्या?
तो जहां आपको ध्यान रखना, बिफोर है इग्नोर कर दो, उसका कोई काम नहीं है क्वेश्चन में, और जहां आफ्टर लिखा हुआ वहां जोड़ देना, ठीक है। बोल रहा है before taking into account of the provision, before लिखा छोड़ दो। For the year ending 31 March profit कितने का हुआ, पीएल अप्रोप्रिएशन का क्रेडिट साइड लिखोगे। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है कितना परसेंट, 6%, ये कहां लिखोगे, डेबिट साइड। ये रहा इसका कैपिटल, इस पे इंटरेस्ट कितना, 6%। बोला विजय को सैलरी मिलेगा 3000, ध्यान रखना पी ए लिखा, पर एनम लिखा हुआ है, इसको भी कहां लिखोगे, डेबिट साइड लिखोगे। The drawings of the partner 3000 2000, drawings लिखा हुआ है, ड्राइंग्स को पार्टनर कैपिटल में लिखते हैं, वो गलती से मत लिख दीजिएगा इंटरेस्ट पीएल अप्रोप्रिएशन में। इसका इंटरेस्ट लिखते हैं तो 3000 2000 नहीं लिखना है, लेकिन उसका इंटरेस्ट तुमको निकाल के दे दिया 100 और 50, तो ये कहां लिख दोगे, क्रेडिट, तो इसका कोई यूज ही नहीं हुआ। और अकाउंट को क्लोज करेंगे और प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। पीएल रेशियो दिया हुआ है इसके बीच में, क्या प्रॉफिट लॉस रेशियो दिया हुआ है?
नहीं, इक्वल बांटेंगे।
नहीं, कैसे बांट दीजिएगा, इक्वल बांट दीजिएगा,
और नीचे नोट लिख देंगे इक्वल
कुछ नहीं लिखने का जरूरत है। पूरा दुनिया को पता है कि प्रॉफिट और लॉस अगर नहीं लिखा हुआ क्वेश्चन में तो उसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है, इक्वल ही होता है। कहां तक क्वेश्चन हो गया, बाकी आगे देखा जाएगा। हाँ।